तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल के बारे में जो कि Electronics Mechanic ट्रेड के हैं। बहुत से लोग हो गए हैं दोस्तों जिनका आज प्रैक्टिकल होगा, तो आप सभी लोग इन प्रैक्टिकल पर थोड़ा एक नज़र जरूर डाल लीजिएगा। अगर आपको ये सभी प्रैक्टिकल आते हैं तो इनमें से हो सकता हो कोई एक प्रैक्टिकल आ जाए, ठीक है। मेरी कोई गारंटी नहीं है कि यही आएंगे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इनको एक नज़र ज़रूर से देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, उसके बाद जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कौशल, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ electronics mechanic trade second year से रिलेटेड मैं आपको प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ। इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मुझसे पर्सनली कोई बातचीत करना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ पर एक्टिव रहता हूँ, वहाँ पर आप मुझसे बातचीत कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये सारे के सारे प्रैक्टिकल हैं सेकेंड ईयर के लिए हैं, ठीक है, electronics mechanic trade second year के। तो यहाँ पर सबसे पहला प्रैक्टिकल है दोस्तों counter circuit diagram with timer IC five five five. तो इसमें दोस्तों मैं सेवन सेगमेंट काउंटर सर्किट बनाने को बोला गया है। अब देखिए इस वीडियो में मैं जितने भी आपको प्रैक्टिकल बताऊंगा वो गारंटी नहीं है कि वही आएंगे, ठीक है, ये आ सकते हैं, ये कोई गारंटी नहीं है। अब देखिए जो भी प्रैक्टिकल होता है ना आपके स्कूल में, जो भी प्रैक्टिकल एग्जाम होता है, तो उसके पहले आपके कॉलेज में क्या वो सामान आता है। फॉर एग्जांपल इस सेवन सेगमेंट काउंटर सर्किट में आई सी फाइव फाइव फाइव, एक कॉमन कैथोड सेवन सेगमेंट, ये सब सामान आपके कॉलेज में आया होगा गवर्नमेंट की तरफ से, ठीक है। तो ये जब आता है ना तो उससे रिलेटिव अगर आपके टीचर बता देते हैं कि भैया ये, ये सामान आ गया, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको उन सामानों से रिलेटिव जो है आपको प्रैक्टिकल पढ़ लेना है। तो इसमें हमें बनाना था सेवन सेगमेंट काउंटर सर्किट, तो आप इस प्रकार से बना सकते हैं, ठीक है। बाकी आपकी जो प्रैक्टिकल की बुक होगी उसमें ज़रूर से चेक कीजिएगा seven segment counter circuit. Next practical की बात करें दोस्तों, ये है डिजिटल क्लॉक सर्किट। ये देखिए ये भी एक इम्पोर्टेंट प्रैक्टिकल है जहाँ पर हमें डिजिटल क्लॉक सर्किट को बनाने को बोला गया है। यहाँ पर करना कुछ नहीं, यहाँ पर बहुत सारे आईसीज हैं साथ ही साथ और सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है, ठीक है, जो कि कॉमन एनोड है, जो कि यहाँ पर कॉमन एनोड है। तो इस प्रकार से आपको डिजिटल क्लॉक सर्किट को बनाना पड़ेगा अगर आपको प्रैक्टिकल में पूछ लिया गया। नेक्स्ट है दोस्तों LED stack with IC five five five. अब ये देखिए मेरे टीचर ने बोला है ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उन्होंने बोला है कि ये आ सकता है लेकिन गारंटी कुछ नहीं है कि यही आएगा। मैं भी बोलता हूँ कि भैया गारंटी कोई नहीं है, ये आ सकते हैं। अगर आपको ऑलरेडी आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता तो आप लोग सीख लीजिए। ये बहुत ज़्यादा ईजी है, ठीक है, ये प्रैक्टिकल बहुत ईजी है, जहाँ पर कुछ नहीं है, हमें करंट लिमिटिंग रजिस्टर, बहुत सारे एलईडीज, स्विच, बैटरी और एक टाइमर आईसी और एक कैपेसिटर भी चाहिए पड़ेगा जो कि दस माइक्रोफैराड टू हंड्रेड माइक्रोफैराड तक का होगा। ये वेरिएबल कैपेसिटर है, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू दोस्तों दस से लेकर हंड्रेड तक दी गई है।
अगर ये वेरिएबल कैपेसिटर नहीं होगा तो इसकी वैल्यू फिक्स होती, लेकिन इसकी वैल्यू यहाँ पर 10 से 100 है। इसका मतलब ये कि ये वेरिएबल कैपेसिटर है। तो आप इस प्रकार से जो है एलईडी स्टिक को यहाँ पर बना सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट प्रैक्टिकल की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर है power supply circuit with regulator IC seven eight X X series. अब देखिए हम सभी लोगों ने दोस्तों फर्स्ट ईयर में जो सिलेबस था उसमें रेगुलेटर आईसी थी, तो वहाँ पर हमें पता है दो प्रकार की सीरीज होती थी, एक अठहत्तर एक्स एस और एक उन्यासी एक्स एस। तो यहाँ पर दोस्तों हमें रेगुलेटर आईसी से पावर सर्किट बनाने को बोला गया है अठहत्तर एक्स एक्स आईसी को यूज करके। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस सर्किट में ये अठहत्तर एक्स एक्स मतलब अठहत्तर जीरो पाँच ये आईसी यूज की है। तो इस प्रकार से जो है आपको एक सर्किट डायग्राम बनाना पड़ेगा। यहाँ पर पढ़ सकते हैं seven eight zero five adjustable voltage regulator circuit diagram. तो ये एक adjustable voltage regulator circuit diagram है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों बात करें तो एक है डिजिटल लकी रैंडम नंबर जनरेटर। अब ये देखिए सेकेंड ईयर में ये भी एक इम्पोर्टेंट प्रैक्टिकल बन जाता है, क्योंकि हमारी ट्रेड है दोस्तों वो भी इन्हीं से रिलेटिव है। तो यहाँ पर ये डायग्राम भी इम्पोर्टेंट है, जहाँ पर दो सेवन सेगमेंट डिस्प्ले को यूज किया गया है और इस प्रकार से इसको बनाया जाता है। ये सभी प्रैक्टिकल दोस्तों आपकी प्रैक्टिकल वाली बुक में ज़रूर से होंगे, तो आप अपनी प्रैक्टिकल वाली बुक को चेक कीजिएगा, उसमें से देख के इन सभी को पढ़िएगा, समझिएगा। बट ये डिपेंड करता है कि आपने ये कॉलेज में प्रैक्टिकल किए हैं या नहीं। अगर आपने कॉलेज में प्रैक्टिकल किए होंगे तो आपको अच्छे से आ जाएंगे, नहीं किए होंगे तो भैया आप जानिए, ठीक है। नेक्स्ट प्रैक्टिकल की बात करें दोस्तों ये है एस एम पी एस। ठीक है दोस्तों, एस एम पी एस से रिलेटिव सारे प्रैक्टिकल जो है इंपॉर्टेंट है। देखिए दोस्तों एस एम पी एस से रिलेटिव सारे प्रैक्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर दोस्तों एक प्रैक्टिकल है जो कि मैंने आपको अभी भी बताया था, जो कि था एस एम पी एस की पावर सप्लाई को चेक करना ए टी एक्स कनेक्टर के द्वारा। तो ये मैंने अभी अभी बताया था, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। बाकी एस एम पी एस से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट हैं और सभी बहुत ईजी हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर main components of S M P S, S M P S socket and connectors, monitoring of computer S M P S, S M P S input output, S M P S capacity test, S M P S components, S M P S power supply check by A T X connector. तो ये लास्ट वाला तो मैंने आपको बताया था। तो S M P S relative almost सभी जितने भी प्रैक्टिकल दिए गए हैं बुक में वो सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये सभी दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्रैक्टिकल थे जो कि मैंने आपको बताए। इनमें से दोस्तों आधे से ज़्यादा मेरे सब्सक्राइबर मित्र हैं जयप्रकाश जी, उन्होंने मुझको सेंड किए हुए हैं। साथ ही साथ दोस्तों मेरे क्लास टीचर ने भी इन्हीं में से आधे से ज़्यादा रिकमेंड किए थे, तो वो मैंने आपको मिलाकर यहाँ पर बताए हुए हैं। तो कम्प्लीटली जो मैंने क्लास टीचर ने बताए थे वो, और साथ ही साथ जो हमारे सब्सक्राइबर मित्र हैं जयप्रकाश जी, उन्होंने जो बताए हुए हैं उन कंप्लीट मिक्सचर मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपके कॉलेज में भी दोस्तों आपके क्लास टीचर ने कोई इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल बताए हुए हैं तो आप जल्दी से जाइए नीचे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए और वहाँ पर मुझे मैसेज कर कर उनको बता दीजिए, ताकि मैं और सभी को यहाँ पर बता सकूँ। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको इस प्रकार से प्रैक्टिकल पसंद आए होंगे। अगर आपको उनमें से अच्छे से आते हैं सभी प्रैक्टिकल तो आपका प्रैक्टिकल अच्छे से आएगा। और बहुत से लोगों का आज प्रैक्टिकल हुआ तो उन सभी लोगों के लिए भैया ऑल the best, अच्छे से जाइए, एकदम फ्रेश मूड में अच्छे से प्रैक्टिकल दीजिए।
वीडियो चलिए दोस्तों, इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो लोग भी इसको देख सकें। तो बस दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।